अभी में गाउं आई हुई हूँ और आज हमारे घर में न धेर सारी लीची आई थी और ये लीची इतनी मीठी थी कि खाके मज़ा आ गया था फिर उसके बाद धेर सारी लीची आप बच गए थी तो मैंने सुचा क्यों नहीं इसका कुछ ठंडा ठंडा बनाया जाए और परस जिठानी और जिठानी की बेटी भी बैट गए थी ताकि ये फटा फट से तयार हो जाए गर्मियों की छुट्टी में ही थोड़ा सा समय मिलता है जब हम अपने परिवार के सांथ बिता पाते हैं क्योंकि उस समय होती है बच्चों की छुट्टिया तो लीची को छीनने के इसका पेट फाड़के हम क्या करेंगे कि इसका जो बीज है वो निकाल लेंगे मतलब लीची के अंदर का बीज निकाल के हटा देना है तो यहां पे पूरा एक को टोरी मैंने लीची ले लिया है अब आप यहां पे मिक्सी का जार ले लीजिए और यह जो लीची का पल्प ह अब अब लीची का फ्लेवर बहुत अच्छा आथा इससे और चीनी आप अपने टेस्ट का नुसार डाल सकते हैं मैं यहां पे तीन जम चीनी डालरी हूँ क्यूंकि लीची भी यहां पे काफी मीठा था और अगर मैं बहुत जादा चीनी डाल देती हूं तो क्या होता है न इसे अच्छे से grind कर लिया है आप चाहें तो आप इसे ऐसे ही serve कर सकते हैं लेकिन मैंने इसे छान लिया था ताकि थोड़े बहुत जो pulp हैं वो अलग हो जाएं तो बड़ी छन्नी नहीं थी तो मैंने यहाँ पर चाहे छन्नी से छाना था तो इसे छानने में थोड़ा सा समय ल यहाँ पर मैंने बरफ निकाल लिया है ताकि हमारा जो ड्रिंक है अच्छा थंड़ा थंड़ा हो जाए तो यहाँ पर मैंने एक ग्लास में दो आईस क्यूब डाला है आप अपनी आउशक्ता नुसार डाल सकते हैं और नॉर्मली जो आप मार्केट का लीची का जूस पीते हैं उपर से ताकि यह देखने में अच्छा लगे उमीद करती हूँ आज कि आपको रैसेपी आपको पसंद आई हो अगर आप चैनल पर नहीं है तो फ्रेंट्स फैमिली में शेयर कीज़ेगा और चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा तो मैं चलती हूँ इसे अपने फैमिल